नमस्कार, दूरदर्शन के VISHESH KARYAKRAM में सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत। दर्शकों, कुछ नाम विशेष सम्मान अर्जित करते हैं, साथ ही साथ उनके साथ ऐसा व्यक्तित्व और कृतित्व जुड़ा होता है जो हम सभी के लिए एक प्रेरणा बनता है, हम सभी के लिए एक विश्वास बनता है। और सबसे महत्वपूर्ण बात यह होती है कि जब वो नाम हमारे सामने आता है तो हम गर्व के साथ अपना सिर ऊपर उठाते हैं। ऐसा ही एक नाम है भारत रत्न डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। आज उन्हीं के व्यक्तित्व को लेकर, उनके कृतित्व को लेकर, उनके दर्शन को लेकर, उनकी जीवन पद्धति को लेकर और सबसे बड़ी बात उनके सोच, उनके विचार और एक आम आदमी के खास आदमी बनने की प्रक्रिया को हम इंगित करेंगे, उस पर चर्चा करेंगे। और सबसे बड़ी बात, उनके योगदान के माध्यम से आज भारत ने जो उपलब्धियाँ अर्जित की हैं और भारत विशेष रूप से उनके दर्शन से, उनकी पहचान से जो नाम पूरी दुनिया में पाता रहा है, उस पर हम चर्चा करेंगे। और इस चर्चा को कुछ कविता की पंक्तियों में आकार दूँ तो बात कुछ यूँ बनेगी कि दीप निष्ठा का जले तो आंधियाँ बाधक न होती, दीप निष्ठा का जले तो आंधियाँ बाधक न होती, आदमी में लगन हो तो मजबूरियाँ बाधक न होती, हारते हैं वे, हारते हैं वे जिन्हें विश्वास अपने पर नहीं है, बढ़ चले राह में पथिक तो दूरियाँ बाधक न होती, बढ़ चले राह में पथिक तो दूरियाँ बाधक न होती। आइए कार्यक्रम की शुरुआत करते हैं और आज मैं परिचय कराता हूँ हमारे दो विशेषज्ञों से जिनके व्यक्तित्व और कृतित्व की इस मोहक परिधि में हम इस कार्यक्रम को एक नई गरिमा प्रदान करेंगे। मेरे साथ हैं डॉक्टर गोविंद सिंह राजपुरोहित जी। आप लॉ कॉलेज राजस्थान विश्वविद्यालय के प्राचार्य हैं और सबसे बड़ी बात यह है कि एनएलयू जोधपुर के जो जनरल काउंसिल है उसके आप सदस्य रहे हैं। साथ ही साथ अंबेडकर लॉ यूनिवर्सिटी के फाउंडर जो आप एक डीन हैं, जो एक परिधि है, जो उसकी एक विकास की संरचना है, उसमें आपका योगदान रहा है। और हमारे दूसरे वरिष्ठ साथी हमारे साथ हैं श्री बनवारी लाल बैरवा जी। आप वरिष्ठ उपाध्यक्ष हैं doctor Ambedkar memorial welfare society के। उनके व्यक्तित्व को लेकर, उनके दर्शन को लेकर, उनके कार्यों को लेकर आप दोनों मित्रों ने एक बेहद महत्वपूर्ण परिधि को तय किया है। साथ ही साथ उन्होंने इस पूरी गरिमा को, डॉक्टर अंबेडकर के व्यक्तित्व, कृतित्व के विविध पहलुओं को इस माध्यम से आगे बढ़ाया है और एक आम आदमी को खास आदमी बनाने की प्रक्रिया में अपना महत्वपूर्ण योगदान दिया है। तो चर्चा की शुरुआत करता हूँ। आ, मैं डॉक्टर गोविंद सिंह जी आपसे जानना चाहूँगा कि जो डॉक्टर अंबेडकर की संविधान निर्माण की जो प्रक्रिया थी, जो संविधान के पीछे उनकी मूल भावना थी, चूँकि आप विधि विशेषज्ञ हैं तो हम चाहेंगे कि संविधान की उस पूरी प्रक्रिया को आपके माध्यम से जानें।
सबसे पहले मैं समाज को समता, समानता, स्वतंत्रता, बंधुत्वता और न्याय का मार्ग प्रशस्त करने वाले ऐसे महान दार्शनिक को सादर नमन करता हूँ।
जी। जी।
डॉक्टर भारत रत्न डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी को सादर नमन करते हुए विधि के क्षेत्र में उनका योगदान अतुलनीय और इस भारत के संविधान के निर्माण में, भारत के संविधान के निर्माण की भूमिका में कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली से, संविधान निर्मात्री सभा से लेकर जब तक इसको इन्फोर्स किया गया, बनाया गया, तब तक बहुत ही विशेष महत्वपूर्ण योगदान डॉक्टर अंबेडकर साहब का रहा। डॉक्टर अंबेडकर साहब के की मान्यता थी, उनके अथक प्रयासों से संविधान में मौलिक अधिकार, नीति निर्देशक तत्व और कई विशेष उपबंध जो कॉन्स्टिट्यूएंट डिबेट के फलस्वरूप फलीभूत हुए। यहाँ मैं ये कहना चाहूँगा कि बाला बाबा साहब अंबेडकर जी की ये मान्यता थी कि मौलिक अधिकारों में प्रमुख रूप से आर्टिकल 32 संवैधानिक उपचारों का जो मौलिक अधिकार है, उन्होंने कहा कि जब तक ये आर्टिकल 32 संविधान में समावेशित नहीं किया जाएगा तब तक बाकी मौलिक अधिकारों का कोई महत्व नहीं रह जाएगा।
जी। हम्म हम्म। जी।
इसीलिए उन्होंने आर्टिकल 32 को उसकी आत्मा, उसका हृदय निरूपित किया और उन्होंने इंगित किया।
जी।
इसके बाद नीति निर्देशक तत्वों का समावेश, director principle for state policy. आप देखिए, किसी भी राज्य के लिए, किसी भी देश के लिए लोक कल्याणकारी राज्य की स्थापना, उस राज्य में रहने वाले अंतिम व्यक्ति तक उसका विकास, विस्तार और न्याय पहुंचे, इस संकल्पना को साकार करते हुए डॉक्टर अंबेडकर जी ने सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास वाली जो संकल्पना है उसको एक आधारभूत नियमित किया।
जी, गोविंद जी ने बड़ी अच्छी बात कही कि सबका साथ सबका विकास और जो उसकी आधारभूत जो एक संरचना है वो सभी लोगों तक पहुंचे, उसके लिए उन्होंने महत्वपूर्ण कार्य किया। बनवारी लाल जी, इसी मुद्दे को आगे बढ़ाते हैं और जैसा हम पूर्व चर्चा में आपसे बात कर रहे थे कि जो समाज सेवा का एक जो सरोकार है और जैसे डॉक्टर साहब के जो नीति निर्देशक तत्व थे या जो उनकी विचारधारा थी, तो समाज सेवा में उनके जो विचार थे उसको आप अपने तौर पर कैसे देखते
मेरा ऐसा मानना है कि बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी का जिन परिस्थितियों में जन्म हुआ और उस समय जो माहौल था उसमें न बोलने की आज़ादी थी, न पढ़ने की आज़ादी थी, न अच्छे कपड़े पहनने की आज़ादी थी।
जी। हम्म।
उस समय को उन्होंने देखा, सहन किया, प्रताड़नाएं भी सहन की और उच्च शिक्षा अध्ययन की देश में और विदेश में।
जी।
लेकिन जब वो सेवा के क्षेत्र में आए तो जैसे महाराजा बड़ौदा के सहयोग से वो बाहर पढ़ने गए और जब उनको उनके यहाँ सेवा करने का अवसर मिला तो इतने शिक्षित होते हुए भी उनके साथ में अनटचेबिलिटी का व्यवहार हुआ और जिस मकान में वो रहते थे, जब उनकी जाति का पता चला तो उनका सामान रात को ही फेंक दिया गया। ऐसे में बाबा साहब ने प्रण लिया कि जो मैं झेल रहा हूँ वो आने वाली जनरेशन को नहीं झेलना पड़े, और उन्होंने उस दिन जो प्रतिज्ञा ली उसके तहत उन्होंने समाज सुधार के क्षेत्र में, समाज के उत्थान के लिए वो निकल पड़े और उन्होंने हर क्षेत्र में हर तरह की बुराई को मिटाने के लिए आंदोलन किया और अपने समाज को भी उन्होंने संदेश दिया और दूसरे समाजों को भी संदेश दिया, दूसरे समाजों को एक मानवता का संदेश दिया कि सभी प्राणी मानव एक जैसे हैं, यदि इनको समान अवसर मिले तो ये बराबर का योगदान दे सकते हैं।
जी। क्या बात। हम्म हम्म।
और जो अपने समाज के लोग हैं उनको शिक्षित होकर के आगे बढ़ने का, देश के समाज के विकास में अपना योगदान देने का उन्होंने संदेश दिया। सामाजिक क्षेत्र एक ऐसा क्षेत्र है जिसमें मैं, मेरा ऐसा मानना है कि यदि बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर नहीं होते तो शायद इस क्षेत्र में इतना ज़्यादा सुधार नहीं हो पाता।
हम्म हम्म।
उन्होंने समाज को एक नई दिशा दी और उनको आगे बढ़ाने के लिए बहुत कुछ काम किया। तो मैं ये मानता हूँ कि बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर समाज के को आगे बढ़ाने में, सामाजिक क्षेत्र में उनका अद्भुत योगदान है, जिसे हमको याद रखना चाहिए और आने वाले समय में उसको याद रखते हुए हम उनके बताए मार्ग पर चल करके देश और समाज की हम सेवा करें।
जी। जी। बनवारी लाल जी ने दर्शकों देखिए, जो एक सामाजिक पहलू है जहां प्रत्येक व्यक्ति को कार्य करने के लिए जब तक समानता नहीं मिलेगी, अवसर नहीं मिलेंगे और सबसे बड़ी बात उसके लक्ष्य तक पहुंचने के लिए आधार नहीं मिलेगा, तब तक मुझे नहीं लगता कि हम बराबरी की बात कर पाएंगे, समानता की बात कर पाएंगे। और सबसे बड़ी बात, एक व्यक्ति अपने व्यक्तित्व को कितना विस्तार देता है, ये सामाजिक स्थितियों में उसको मिलने वाले अवसरों की स्थिति होती है और उन अवसरों का वो अपने जीवन में कैसे प्रयोग करता है, कैसे उनको आगे बढ़ाता है, इस पर उसकी पूरी अवधारणा निर्भर करती है। गोविंद जी, मैं आपसे एक बात जानना चाहूँगा और वो बात आपने बड़ी महत्वपूर्ण कही थी कि नीति निर्माण के जो तत्व हैं, जो हमारी विधि प्रक्रिया है, उसमें एक बड़ा हिस्सा महिलाओं का है और महिलाएं इस आबादी आबादी की संज्ञा पाती रही हैं। और सबसे बड़ी बात है कि आधी आबादी जो हमारी है और उसका सामाजिक संरचना में बहुत बड़ा व्यापक योगदान है। देश में महिलाएं सुशिक्षित होंगी, अपने अधिकार समझेंगी, आगे बढ़ेंगी, तो हम एक संपूर्ण संरचना को, जैसा आप कह रहे थे, अवधारणा को समाज में ला सकेंगे। तो मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि महिलाओं के अधिकारों को लेकर विशेष रूप से विधि क्षेत्र वाले, उन पर आपकी टिप्पणी और डॉक्टर साहब के क्या विचार थे, कैसे उन्होंने उन्हें रूपायित किया, इस पर मैं चर्चा आपसे चाहूँगा।
डॉक्टर अंबेडकर जी का शुरू से ही महिलाओं को सशक्त करने का एक मूलभूत बीड़ा उन्होंने उठाया था और इसको वो मानते थे कि महिलाएं सबसे पहले सामाजिक स्वतंत्रता की ओर इंगित करती थी और महिला को सामाजिक स्वतंत्रता की ओर ले जाना चाहिए, उनको आर्थिक रूप से आत्मनिर्भर करना चाहिए।
जी। जी।
इसके बाद में उनकी शिक्षा के ऊपर उन्होंने विशेष ध्यान दिया और वो इनकी दूरदर्शिता थी कि उस समय हिंदू कोड बिल के जरिए उन्होंने महिला को प्रॉपर्टी में अधिकार, कानूनी अधिकार देने का जो बीड़ा है वो सबसे पहले उन्होंने उठाया और निश्चित रूप से उन्होंने कानूनी अधिकार के रूप में उस महिला को उस समाज में रहे पिछड़े, वंचित, दलित सभी वर्ग की जो महिलाएं हैं या आम महिला के अधिकारों की उन्होंने पैरवी की और निश्चित रूप से महिलाओं के विकास के लिए उन्होंने बहुत सारे कार्य किए।
हम्म हम्म। जी। पहले उन्होंने उठाया। जी। जी। तो जैसा गोविंद जी कह रहे थे कि महिलाओं के विकास के लिए उन्होंने बहुत सारे काम किए, साथ ही साथ उस चेतना की स्थिति को भी उन्होंने उत्पन्न किया जिससे वो अपने अधिकारों को जाने। और सबसे महत्वपूर्ण यह है कि जब कोई व्यक्ति एक बार जाग जाता है, अपनी परिधि को समझ लेता है, अपनी चेतना को समझ लेता है, तो वो जान जाता है कि मेरे व्यक्तित्व में कितना बल है और फिर वो अपनी संपूर्णता के साथ अपने लक्ष्य के लिए जुट जाता है। बनवारी लाल जी, इसी बात को आगे बढ़ाएंगे। जैसा अभी आप चर्चा कर रहे थे कि आर्थिक आधार की बात करें और विशेष रूप से महिलाओं के योगदान को देखते हुए सामाजिक संरचना की बात करें, तो DR. AMBEDKAR के उस पूरी परिधि में आप उसको आर्थिक स्थिति को कैसे देखते हैं?
आपने बहुत अच्छा प्रश्न किया है। लोग बाबा साहब को दलितों का मसीहा कहते हैं, तो वो उनको एक छोटा करने वाला काम है।
जी। जी।
वास्तविकता ये है कि जब हम बाबा साहब को पढ़ते हैं तो ये मालूम पड़ता है कि यदि वो आ, समाज के क्षेत्र में नहीं जाते, राजनीति के क्षेत्र में नहीं जाते, तो शायद उनसे बड़ा अर्थशास्त्री कोई नहीं था।
जी।
उन्होंने अर्थशास्त्र में पीएचडी किया, अर्थशास्त्र के क्षेत्र में उन्होंने अनेकों किताबें लिखी और जो जो the rupee problem वाला बुक है वो भी बहुत बहुत चर्चित रहा।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
जो ये डिमोनेटाइजेशन हुआ ये भी बाबा साहब का उस समय सुझाव रहा।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
तो मेरा ऐसा मानना है कि उन्होंने समाज का समाज सामाजिक क्षेत्र को चुना, अदरवाइज अर्थशास्त्र के क्षेत्र में वो उच्च शिक्षा ग्रहण किए हुए थे। जो उनकी सोच थी, अमर्त्य सेन नोबेल पुरस्कार विजेता है, उसने खुद कहा है कि यदि बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के बारे में मुझे कुछ कहना पड़े तो मैं उनको अर्थशास्त्र का पिता कहूँगा।
जी। क्या बात है।
मतलब एक नोबेल पुरस्कार जिनको मिला उनके ऐसे विचार बाबा साहब के बारे में थी। तो जो आपने बांधों के बारे में, दूसरे विषय के बारे में छेड़ा है, उस समय बाबा साहब की जो सोच थी उसके तहत देश में बड़े बड़े जो बांधों का निर्माण हुआ वो बाबा साहब की सोच के कारण हुआ।
हम्म हम्म।
उनका सुझाव था, उनका मानना था कि बड़े बड़े उद्योग धंधे खुले और लोगों को रोजगार मिले उनमें, मतलब वो आर्थिक पक्ष प्रबल हो।
हम्म हम्म। आर्थिक पक्ष प्रबल बने।
दूसरा, इसके पीछे उनका ऐसा भी मानना था कि जो हमारे देश में गरीबी, भुखमरी या असमानता का जो मूल कारण है वो है आर्थिक।
जी।
यदि आर्थिक स्थिति मजबूत होगी तो उसके साथ असमानता का व्यवहार नहीं होगा।
नहीं होगा।
जो असमानता का व्यवहार या छुआछूत का जो व्यवहार था वो उनकी गरीबी, कमजोरी के कारण था, तो वो उसको सुदृढ़ करना चाहते थे।
जी।
और एक बात यह है कि ये सब चीज़ों के पीछे उन्होंने कोई एक जाति वर्ग को मद्देनज़र नहीं रखा, बल्कि वो पूरे देश के जो नागरिक हैं हर गरीब की वो चिंता करते थे।
हम्म हम्म।
और हर क्षेत्र, आज जैसे आपका बांध कोई दलितों के लिए तो था नहीं, बांध देश की उन्नति के लिए था, देश के लोगों को रोजगार देने के लिए था, कृषि को बढ़ावा देने के बारे में उन्होंने अनेकों सुझाव दिए।
हम्म हम्म। जी।
और उसके उनका ऐसा मानना था कि जो हमारे देश के अंदर जो कृषि है ये प्रमुख आय का स्रोत है, तो इसमें सबको काम करने का अवसर मिले और सबको रोजगार मिले और उससे जुड़े हुए जो उद्योग धंधे हैं वो देश में फैले।
जी।
तो इतनी जो ब्रॉड सोच है वो एक व्यक्ति के अंदर होना, हम दूसरे जो महापुरुष हैं उनको देखें तो अलग अलग क्षेत्रों में उनकी अलग अलग उपलब्धियां हैं, लेकिन बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ही एक ऐसे महापुरुष हैं जिनका हर क्षेत्र के अंदर उनकी उपलब्धि है, चाहे सामाजिक क्षेत्र हो, राजनीतिक क्षेत्र हो या आर्थिक क्षेत्र हो, जो भी क्षेत्र हैं उनमें सभी क्षेत्रों में उन्होंने अच्छा काम किया है। तो मैं तो ये मानता हूँ कि आज हमारे देश की जो आर्थिक स्थिति है, सुदृढ़ है, वो उसमें कहीं ना कहीं बाबा साहब का बड़ा योगदान है।
विशेष योगदान। जी दर्शकों देखिए, ये बनवारी लाल जी के माध्यम से एक बड़ी महत्वपूर्ण बात आई कि जहां समग्रता की बात होती है, आप जानते हैं कि समाज के अनेक आयाम हैं और उन आयामों को अलग-अलग तरीके से जब हम एक परिधि में ले आते हैं तो निश्चित रूप से समाज का जो विकास है, समाज की जो विचारधारा है और समाज के जितने उपलब्ध संसाधन हैं उनको कैसे एक साथ जोड़कर उससे बड़ा लाभ लिया जा सकता है, बड़ी परिधि में जाया जा सकता है, वो बात बनवारी लाल जी के माध्यम से सामने आई। गोविंद जी, एक बात बड़ी महत्वपूर्ण है, इसी बात को आगे बढ़ाते हुए मैं आपसे जानना चाहता हूँ, किसी भी व्यक्ति को न्याय मिले, उसको अपने अधिकार पता हो और वो कानून के माध्यम से एक सही विचारधारा को लेकर अपने एक व्यक्तित्व को विकास दे सके, और विशेष रूप से जो उपेक्षित हैं, जो वंचित हैं, जो दूर दराज के क्षेत्रों में रह रहे हैं, जो अपने अधिकारों को नहीं जानते, आज ये अच्छा मंच है तो मैं आपके माध्यम से जानना चाहूँगा कि जो उपेक्षित हैं, वंचित हैं, दलित हैं, वो उस विधि की प्रक्रिया को अपनाकर कैसे अपने अधिकारों को और अपने व्यक्तित्व को एक बड़ा आयाम दे सकते हैं।
बाबा साहब ने शुरू से ही सामाजिक न्याय का जो कमिटमेंट है, सामाजिक न्याय की जो वचनबद्धता है, उसको सुनिश्चित किया था।
जी। जी।
उनका मानना था कि जब तक दलित, वंचित, शोषित और डाउन ट्रोडन क्लासेस हैं, उनको अपलिफ्ट नहीं किया जाएगा, उनको आगे नहीं बढ़ाया जाएगा, तब तक मुख्य धारा में समाज का समग्र विकास नहीं हो पाएगा।
जी। नहीं हो पाएगा।
और एक समग्रता के रूप में किसी न किसी प्रकार से इस पूरे परिप्रेक्ष्य में डॉक्टर अंबेडकर साहब का सामाजिक न्याय का जो कमिटमेंट था वो आज की जरूरत है।
हम्म, हम्म।
सामाजिक न्याय में सामाजिक, राजनीतिक और आर्थिक पहलुओं को समग्रित करता है और उसके आधार पे एक आम जन, कॉमन मैन, और उसमें भी वो क्लास जो बिल्कुल ही डाउन डाउन ट्रोडन क्लास है, उनको अपलिफ्ट करने के लिए विभिन्न प्रकार की नीतियां बनाई।
जी। हम्म, हम्म। आम आदमी। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
विशेष तौर से मैं उल्लेख करता हूं कि उनके हाथ से लिखा हुआ श्रमिक कानून, श्रमिक विधियां उन्होंने लागू करवाई।
क्या बात, हाथ से लिखा हुआ। जी। हम्म, हम्म।
उस समय भविष्य निधि योजना, आपका कारखाना संशोधन अधिनियम और जिस प्रसूति अवकाश की अपन बात करते हैं वो नाइनटीन 1945 में उन्होंने उसमें जो है उल्लेखित किया।
जी। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। महिला अधिकारों के बंद। हम्म, हम्म।
और उनकी ये दूरदर्शिता थी कि उन्होंने दलित, वंचित, पिछड़े सारे उसके लिए संविधान में जहां जहां संविधान सभा की डिबेट के साथ उपबंध बनाए, प्रावधान बनाए और उन प्रावधानों को किस तरह से लागू किया जाएगा ये स्पष्ट वो दिया।
हम्म, हम्म। जी।
उन्होंने अपने तबके के लिए S C S T reservations हैं, कई विशेष प्रकार के उपबंधों का निर्माण किया।
हम्म, हम्म।
उसके साथ साथ संविधान सभा में अक्सर मुखर होकर अपनी बात को रखते थे।
जी।
जैसे मैं उल्लेख करूं कि लंदन में तीनों गोलमेज सम्मेलन में अंबेडकर साहब ने बड़ी मुखरता से अछूत के भेदभाव को, अछूत के अधिकारों को, शक्तियों को बड़ी प्रबलता के साथ लंदन में वो उठाया तीनों गोलमेज सम्मेलन में और बहुत ही अप्रिशिएट की इस बात को।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म।
इस तरह के कई बिंदु थे जिनमें उनकी मान्यता बिल्कुल ही उस पर थी।
जी।
उन्होंने समय समय पर जैसे बंबई में सिद्धार्थ महाविद्यालय, औरंगाबाद में मिलिंद महाविद्यालय, ये सारी शिक्षा के क्षेत्र में कि भी सबसे पहले शिक्षा मिले, फिर उनको आर्थिक संबल मिले और फिर उनको बराबरी, समता, समानता के साथ जोड़ा जा सके।
हम्म, हम्म। शिक्षा है, चेतना है। जी। जी।
ये उनकी मुख्य रूप से उपलब्धि।
जी। देखिए, कितना महत्वपूर्ण पक्ष हमारे सामने गोविंद जी के माध्यम से सामने आया है कि जब तक शिक्षा नहीं होगी, चेतना नहीं होगी, अवसर नहीं मिलेंगे, तब तक हमारे व्यक्तित्व का परिपूर्ण विकास भी नहीं होगा। और ये डॉक्टर अंबेडकर का व्यक्तित्व ही है जो इस पूरी परिधि को महान बनाता है। और दर्शकों, मुझे कुछ कविता की पंक्तियां याद आती हैं जो उनके व्यक्तित्व को और बेहतर तरीके से रेखांकित करेंगी। और मुझे लगता है कि ये पंक्तियां उनके व्यक्तित्व का आधार ही है। और पंक्तियां कुछ यूं हैं: ला तेरे दुख की गठरी को मैं अपने कांधे पर उठा लेता हूँ, ला तेरे दुख की गठरी को मैं अपने कांधे पर उठा लेता हूँ, धूप निकली होगी बाहर थोड़े दुख सुखा देता हूँ, धूप निकली होगी बाहर थोड़े दुख सुखा देता हूँ, न जाने क्या सोचकर हर इंसान सड़क पर उतरा है, न जाने क्या सोचकर हर इंसान सड़क पर उतरा है, सबके हाथों में है पत्थर मैं फूल उठा लेता हूँ, सबके हाथों में है पत्थर मैं फूल उठा लेता हूँ।
तो DR. AMBEDKAR की ये जो अवधारणा थी कि वो रास्ते के कांटों को उन्होंने साफ किया, रास्ता बनाया, उस पर चलने का मार्ग सुगम किया और सबसे बड़ी बात उस कद को पहचान दिलाने के लिए एक ऐसी परिपाटी की स्थापना की कि जो व्यक्ति को आर्थिक रूप से संबल दे, वैचारिक रूप से संबल दे, शिक्षा के रूप में संबल दे, और जब ये संबल मिलेंगे तो उसका व्यक्तित्व अपने आप में ही एक बेहतर भविष्य की ओर अग्रसर होगा। बनवारी लाल जी, मैं आपने एक बड़ी अच्छी चर्चा की थी आर्थिक आधार को लेकर और आपने उसमें एक संकेत किया था कि जिस समय जो रिजर्व बैंक बना, जो आपने जो उस पूरे आर्थिक तंत्र की एक पूरी परिधि को हमारे सामने रखा, मैं आपसे थोड़ा सा विस्तार से ये बात जानना चाहूँगा कि आरबीआई की जो स्थापना की गई और जिस तरीके के विकेंद्रीकरण या जिस तरीके के व्यापक तत्व उसमें सम्मिलित किए गए और विशेष रूप से आर्थिक पक्षों को लेकर, तो आप उसको किस रूप में देखते हैं आज के पक्ष में?
जी। जी। देखिए, आरबीआई का गठन बाबा साहब की देन थी और इतनी बड़ी सोच थी कि आप देखिए आज तक जैसे हमारा संविधान पूरे वर्ल्ड के अंदर सबसे बड़े लोकतांत्रिक देश को चला रहा है, उस तरह से रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है वो आज हमारी रीढ़ की हड्डी बना हुआ है और आज तक कोई ऐसा उदाहरण सामने नहीं आया है जो मतलब कहीं फेल्योरिटी हुई हो, बल्कि बाबा साहब ने आरबीआई के माध्यम से जो बैंकों का जैसे राष्ट्रीयकरण है और जो सहकारिता बैंकों की अवधारणा है, जो समाज के साथ सीधा जोड़ने वाला प्रयास है, ये बाबा साहब की देन थी।
जी। हम्म हम्म। हम्म हम्म। जी।
तो मैं तो यही कहूँगा कि जो आर, आरबीआई का गठन इटसेल्फ जो है वो ही ये संकेत देता है कि बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर अर्थशास्त्र के क्षेत्र में कितने बड़े ज्ञाता थे।
जी।
और अभी जैसे ये नोटों का डिमोनेटाइजेशन हुआ, मैंने पहले भी चर्चा करी, ये बाबा साहब ने बहुत पहले इसके सुझाव दिए थे और उसको अभी किया गया, समय समय पे किया भी जाता है।
हम्म हम्म।
तो आरबीआई का गठन अपने आप में बहुत बड़ा योगदान है, महत्वपूर्ण।
हम्म हम्म। एक महत्वपूर्ण कड़ी है। जी। देखिए कि जैसा बनवारी लाल जी बता रहे हैं कि जो आरबीआई का गठन है वो पूरी की पूरी उस आर्थिक तंत्र को मजबूती प्रदान करने के लिए है और सबसे बड़ी बात यह है कि उस पर एक ऐसा नियामक तत्व है जो हमारे देश को एक विशेष पहचान दिलाता है और विशेष रूप से जो पूरी एक प्रक्रिया है उसमें उसका महत्वपूर्ण योगदान है। गोविंद जी, इसी बात को आगे बढ़ाते हैं और आर्थिक जो तंत्र की बात आती है उसमें जो संपत्ति है और विशेष रूप से जो बात आप महिलाओं की कर रहे थे, तो महिलाओं के पास जो संपत्ति है, जो संपत्ति का अधिकार है, और मुझे लगता है कि वो अधिकार उनके लिए एक नींव साबित होगी ताकि जब भी वे अपने अधिकार को संजोएंगी तो निश्चित रूप से वो अपने परिवार को, अपने समाज को एक बेहतर तरीका दे सकेंगी। तो इस संपत्ति का जो अधिकार है और विशेष रूप से संपत्ति के जो पक्ष हैं, मैं आपकी राय जानना चाहूँगा।
संपत्ति का अधिकार महिलाओं को दिलाने के लिए महत्वपूर्ण भूमिका बाबा साहब की थी।
जी।
संपत्ति के अधिकार के लिए हिंदू कोड बिल में जब उनका असंतोष होने पर उनको इस्तीफा देना पड़ा, मतलब उन्होंने बड़ी मुखरता से संपत्ति के अधिकार पक्ष को रखा कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की डिबेट में भी और हिंदू कोड बिल को उसमें जो है, और किसी महिला को कानूनी अधिकार देना, कानूनी जामा देना, ये पहली स्थिति थी।
हम्म हम्म। जी। हम्म। ये बड़ी बात है। हम्म हम्म।
स्वतंत्र भारत के बाद ये पहली स्थिति थी कि महिला को संपत्ति के संबंधित जो कानूनी अधिकार है वो हासिल हो गए। और कानूनी अधिकार संपत्ति में मिलने का मतलब उनकी अवधारणा एक अर्थशास्त्री के रूप में, इकोनॉमिस्ट के रूप में उन्होंने कहा कि जब आर्थिक रूप से संबलता मिलेगी, बढ़ावा मिलेगा, तो जो स्लेवरी की वो बात करते थे, जो छुआछूत का मेन कारण मानते थे, उसको आर्थिक मानते थे।
जी। जी।
और उन्होंने अपने लंदन स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स से जो पीएचडी किया, उनका जो शोध था, शोध के आधार पे आरबीआई का गठन किया गया, उनका सुझाव रहा। उसी तरह से जो संपत्ति के काफ़ी पहलू हैं जो बाबा साहब ने कॉन्स्टिट्यूएंट डिबेट में भी अपने उसमें स्पष्ट रूप से उल्लेखित किए और उनका एक अभूतपूर्व योगदान है पर्टिकुलर इसमें।
जी। हम्म हम्म।
और संविधान में भी उन्होंने जगह जगह पर अलग अलग प्रावधान के रूप में इसको विस्तारित रूप से समझाया है।
जी।
Even then central finance commission जो है वो बाबा साहब की देन है।
हम्म हम्म। हम्म
बाबा साहब का एक और शोध था जो फेलोशिप के लिए वो बाहर गए थे, उनका उनके परिणाम स्वरूप ये वित्त आयोग जो है उसकी रचना की गई।
हम्म। हम्म हम्म।
इसके साथ साथ जो योजना आयोग है, जो आपका कंट्रोलर ऑडिटर जनरल है, निर्वाचन आयोग है, इन सबकी संकल्पना का जो आधारभूत इंट्रोड्यूसिंग है वो डॉक्टर अंबेडकर साहब की दर्शन से, उनके क्रियान्विति से और उनके फलस्वरूप में।
जी देखिए महिलाओं को संपत्ति के में अधिकार मिले तो निश्चित रूप से वे अपने परिवार को, अपने व्यक्तित्व को आगे बढ़ा सकेंगी। बनवारी लाल जी, वक्त थोड़ा कम है, लेकिन फिर भी हम आपसे उनके दर्शन की जो प्रासंगिकता है, और जैसा आपने एक अच्छी बात कही थी कि समाज की दोनों धुरी, स्त्री और पुरुष, उनको साथ लेकर चलने में उनके दर्शन की भूमिका।
जी। जी। बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी का जो दर्शन था वो एक मानवता का दर्शन था। उनकी जो हर लड़ाई है, हर संघर्ष है, वो मानवता से जुड़ा था। उनका मानना था कि हर व्यक्ति जो इस ज़मीन पर जन्म लिया है उसको सम्मान से जीने का अधिकार है, और इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए उन्होंने हर क्षेत्र में काम किया। जितना भी अभी उल्लेख किया गया है, ये मानवता, समानता, स्वतंत्रता, बंधुता, ये सब चीज़ें जो हमारे भारतीय संविधान के प्रियम्बल में बताई गई हैं, उनको वो संविधान की आत्मा एक तरह से प्रियम्बल, उसमें इनका उल्लेख किया गया है। तो मैं तो ये कहूँगा कि बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर यदि नहीं होते तो शायद आज हमारा देश इस उन्नति के शिखर पर नहीं होता और हम एकजुट नहीं होते और एक राष्ट्र नहीं होता हमारा।
जी।
मतलब ये जो बाबा साहब की देन है, बाबा साहब खुद कहा करते थे, शिक्षा का आपने छेड़ा था टॉपिक, उन्होंने कहा था शिक्षा शेरनी का दूध है और इसे जो पिएगा वो दहाड़ेगा।
जी। हम्म हम्म।
तो शिक्षा से चरित्र का निर्माण होता है। शिक्षा सिर्फ डिग्री लेने के लिए नहीं, बल्कि अब अपने जो मस्तिष्क का विकास करने के लिए और समाज को एक दिशा देने के लिए था और उसका उन्होंने उपयोग भी किया भली भांति।
जी। हाँ, बनवारी लाल जी, वक्त हमारे पास सीमित है और मैं दर्शकों से आग्रह करता हूं कि आज आप दोनों विशेषज्ञों के माध्यम से जो अवधारणा और जो प्रेरक तत्व आपको मिले, हम बाबा साहब के विचारों को उसमें मिलाकर अपने व्यक्तित्व को, अपने समाज को और अपने दर्शन को एक नई दिशा देंगे और निश्चित रूप से अपनी पहचान को, अपने देश की पहचान को एक व्यापक आयाम देंगे। आप दोनों हमारे स्टूडियो में पधारे और हमारे दर्शकों से बातचीत का इतना सुनहरा मौका मिला, आपको बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।